नमस्कार प्रिय दर्शकों, मैं आचार्य आशीष सेमवाल आपके चैनल Astro Kalganana में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। प्रिय दर्शकों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूं मीन राशि का राशिफल 2023 कैसा रहेगा। मीन राशि वालों का पूरा साल 2023 12 महीनों में मैं 12 भविष्यवाणी करूंगा पूरे साल को लेकर के। प्रिय दर्शकों, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर दे, like comment share, bell icon को प्रेस करना ना भूलें। प्रिय दर्शकों, जो राशिफल मैं बताता हूं ये राशिफल चंद्र राशि के आधार पर, यानी कि आपके जन्म पत्रिका, जन्म कुंडली में जो आपकी राशि होगी उस राशि के आधार पर। अगर आपको अपनी जन्म पत्रिका की जन्म कुंडली की राशि बतानी है तो इस राशिफल को आप अपने नाम राशि पर भी घटित कर सकते हैं। प्रिय दर्शकों, आपको मैं पूरे साल का थोड़ा ग्रहों का गोचर बता देता हूं, कब आपके साथ क्या-क्या बातें होंगी इन ग्रहों के कारण। ग्रहों का गोचर बता देता हूं मैं आपको। मीन राशि पर 17 जनवरी 2023 से शनि की साढ़े साती प्रारंभ हो जाएगी। शनि ग्रह मकर राशि को छोड़ करके कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे और मीन राशि वालों पर साढ़े साती की प्रथम चरण प्रारंभ हो जाएगा। और उसके बाद दूसरी जो घटना घटेगी वो घटेगी 22 अप्रैल 2023 को, जब मीन राशि से देवगुरु बृहस्पति मेष राशि में गोचर करेंगे। और फिर उसके बाद एक गोचर और होगा, जो शनि ग्रह हैं वो कुंभ राशि में ही वक्री हो जाएंगे 17 जून 2023 से लेकर के 4 नवंबर 2023 तक। और 30 अक्टूबर को राहु ग्रह भी मेष राशि को छोड़ करके मीन राशि में, यानी कि मीन राशि आपके राशि के ऊपर गोचर करेंगे। तो ये गोचर ग्रहों का गोचर से मीन राशि का राशिफल मैंने 2023 बताया बनाया है कि 12 भविष्यवाणी मीन राशि वालों के साथ क्या-क्या होने वाली है। पहली भविष्यवाणी, ज्यादा समय नहीं लूंगा मैं आपका, पहली भविष्यवाणी करता हूं। 2023 में मीन राशि वालों का अप्रैल तक के महीने 21 अप्रैल तक पहला संतान योग बन रहा है। पुत्र संतान योग भी बनेगा और बालिका का भी बनेगा योग। अगर आपके ग्रह अच्छे होंगे कुंडली में तो पुत्र संतान योग बन रहा है 2023 में मीन राशि वालों का। पहली भविष्यवाणी। दूसरी भविष्यवाणी है मीन राशि वालों के लिए, विवाह का योग भी 2023 में मीन राशि वालों के बन रहा है 22 अप्रैल से पहले पहले। फटाफट आप अपने लिए कुंडलियां ढूंढें और लड़के के लिए लड़की ढूंढें और बाल बालिका के लिए लड़का ढूंढें। बहुत बढ़िया योग है मीन राशि वालों के लिए। विवाह योग भी बन रहा है। अब तीसरी भविष्यवाणी है, भाग्य का भरपूर साथ मिलेगा। चाहे आपको शनि ग्रह की साढ़े साती भी परेशान करेगी, चिड़चिड़ापन, मानसिक तनाव रहेगा, लेकिन तब भी देवगुरु बृहस्पति के कारण जब देवगुरु बृहस्पति आपकी राशि में ही गोचर करेंगे 21 अप्रैल तक, तो भाग्य का भी भरपूर साथ आपको मिलेगा मीन राशि वालों। तो ये थी तीसरी भविष्यवाणी कि मीन राशि वालों का भाग्य का भरपूर साथ मिलेगा। चौथी भविष्यवाणी है विद्यार्थियों के लिए। विद्यार्थियों के लिए बहुत अच्छा साल रहने वाला है 2023, पढ़ाई की दृष्टि से, शिक्षा की दृष्टि से, टेस्ट की दृष्टि से, क्वालिफाइड करने की दृष्टि से, पेपरों की दृष्टि से, उच्च शिक्षा प्राप्त करने की दृष्टि से, मानसिक तनाव होने के बावजूद भी आप पढ़ाई में आपका मन करेगा पढ़ने के लिए और आप निरंतर परिश्रम करते रहेंगे मीन राशि वालों। ये थी चौथी भविष्यवाणी विद्यार्थियों के लिए। पांचवी भविष्यवाणी है रोजगार के लिए, व्यवसाय के लिए। जो लोग बिजनेस करते हैं, छोटे कारोबारी, बड़े कारोबारी, जो व्यापार करते हैं, रोजगार करना चाहते हैं, उनके लिए 2023 मीन राशि वालों के बहुत बढ़िया रहेगा। यानी कि देवगुरु बृहस्पति आपकी राशि में गोचर करने से सप्तम दृष्टि व्यापार भवन पे पड़ेगा, रोजगार पे पड़ेगा, तो रोजगार में वृद्धि होने के 2023 में पूर्ण योग बन रहे हैं मीन राशि वालों के लिए, माने आपका व्यापार बहुत बढ़िया चलेगा। ये थी छठी भविष्यवाणी। अब सातवीं भविष्यवाणी मैंने मैं आपको कर रहा वित्त को लेकर के, यानी अर्थ को लेकर, धन को लेकर, संपदा को लेकर के। 2023 में देवगुरु बृहस्पति जब मीन राशि से मेष राशि में गोचर करेंगे, कुटुंब के भाव में, धन के भाव में योग बनेगा, वहां राहु का योग भी बनेगा, गुरु चांडाल योग भी बनेगा 22 अप्रैल के बाद। तब भी चिंताएं तो रहेंगी, लेकिन आर्थिक दृष्टि से मीन राशि का 2023 बहुत अच्छा है। पहले भी देवगुरु बृहस्पति आपको धन संपदा देंगे, ऊपर से शनि ग्रह आपकी राशि से बारहवें गोचर करेंगे, यानी व्यय भाव में गोचर करेंगे। तो शनि ग्रह स्त्री लक्ष्मी तो देते हैं, कुंभ राशि में आकर के शनि ग्रह हर एक राशि वालों को कुछ ना कुछ देते हैं, क्योंकि कुंभ राशि जो है धन की राशि है, ऐश्वर्य की राशि है, अमृत की राशि है, लाभ की राशि है। तो मीन राशि वालों का पूरा साल भर 2023 आर्थिक दृष्टि से, धन की दृष्टि से, उन्नति की दृष्टि से बहुत बढ़िया रहेगा 2023। आपका आपका धन दुगना तिगुना बढ़ने के आसार 2023 में दिख रहे हैं मीन राशि वालों। ये थी आपकी पांचवी भविष्य। छठी भविष्यवाणी है नौकरी पेशा वालों के लिए। 2023 में नौकरी चेंजिंग का योग भी बनता है, पदोन्नति का योग भी बन रहा है, जो सरकारी डिपार्टमेंट में है या प्राइवेट सेक्टर में है, तो आपके पदोन्नति का भी योग 2023 में बन रहा है। और साथ में नौकरी को चेंजिंग करने का भी योग बन रहा है, मतलब या तबादला कहीं दूर चले जाएंगे आप, या आपके विदेश जाने का योग बनेगा मीन राशि वालों, तो आपकी राशि से बारहवें शनि होने के कारण से विदेश का योग भी आपका बनता है। और नौकरियों में उन्नति के आसार 2023 में आपके दिख रहे हैं मीन राशि वालों। अब मैं आपको आठवीं भविष्यवाणी कर रहा हूं, विदेश यात्रा का योग आपका बन रहा है। विदेश से जुड़कर जो लोग रोजगार इंडिया में करते हैं या आ, कोई किसी भी कंट्री में लोग रह रहे हैं और वो विदेश से जुड़कर काम करते हैं, मैंने अपने देश से बाहर के देश के साथ रोजगार के आयात निर्यात कर काम करते हैं, या वो अपनी कंट्री से ले छोड़ करके दूसरी कंट्री में जा रखे हैं, उन लोगों के लिए भी बहुत बढ़िया है मीन राशि वालों के लिए 2023। ये थी आठवीं भविष्यवाणी। और नौवीं भविष्यवाणी है स्वास्थ्य को लेकर। स्वास्थ्य को लेकर थोड़ा चिंताएं दिख रही हैं। जब देवगुरु बृहस्पति 22 अप्रैल के बाद गोचर करेंगे आपकी राशि से द्वितीय भाव में, धन के भाव में, कुटुंब के भाव में, राहु का गोचर भी रहेगा। राहु की दृष्टि भी छठे भाव पे रहेगी और राहु की दृष्टि भी आपके आठवें भावन पे रहेगी। तो देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि और राहु की दृष्टि होने से देवगुरु बृहस्पति थोड़ा हल्का पेट जन्य आपको प्रॉब्लम देंगे और राहु आपके स्वास्थ्य लेकर चिंताएं दिखा रहा है 2023 में। और 30 अक्टूबर के बाद आपको थोड़ा लाभ रहेगा स्वास्थ्य में। तो ये स्वास्थ्य को लेकर चिंताएं 2023 में मीन राशि वालों की दिख रही हैं। अब आपको दसवीं भविष्यवाणी ये है, शनि साढ़े साती होने के कारण से और जब देवगुरु बृहस्पति और राहु का गोचर आपके द्वितीय भाव में रहेगा और उसके ऊपर शनि की दृष्टि रहेगी तो चिंताएं आपकी बढ़ रही हैं, यानी कि मानसिक चिंताएं तो साढ़े साती होने के कारण से भी और ग्रहों के योग के कारण भी मानसिक चिंताएं रहेगी और चिड़चिड़ापन, जिद्दीपन आपके अंदर, क्रोध आपके अंदर 2023 में देखने को मिल रहा है। ये भी आपकी संभावना है, लेकिन तभी भाग्य का भरपूर साथ आपको मिल रहा है। अब ग्यारहवीं भविष्यवाणी है 2023 में जो मीन राशि वाले हैं उनके कर्जा कर्जा होने की पूर्ण योग दिख रहे हैं। आप खर्चा बहुत करेंगे, व्यय बहुत करेंगे, अनावश्यक खर्चा करेंगे, यात्राएं बहुत करेंगे, तो इस कारण से खर्चा भी दिख रहा है और ऊपर से कर्जा भी मीन राशि वालों के ऊपर 2023 में होता हुआ दिख रहा है। और अब मैं आगे बारहवीं भविष्यवाणी कर रहा हूं परिवार के संबंध में। परिवार को लेकर मतभेद की स्थिति आपके अंदर रहेगी, यानी परिवार में कलह, कला कलेश, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम के कारण मतभेद आपके 2023 में मीन राशि वालों के रहेंगे। ये थी 12 भविष्यवाणी मैंने आपको बताई है। मीन राशि वालों 12 महीने में 12 भविष्यवाणी, जो मैंने ग्रहों का गोचर देखा पूरा साल भर, उसमें से मैंने ये भविष्यवाणी आपके लिए निकाली है, क्योंकि मैंने मीन राशि की बहुत वीडियो कर रखी है। अगर आप और वीडियो देखना चाहते हैं उनको देख ले आप मीन राशि वालों, उसमें मैंने अन्य बातें बताई, ग्रहों के गोचर बताए, कब कब क्या होगा। ये मैंने छोटी वीडियो आपके लिए बनाई है कि 2023 में आपको क्या अच्छा होगा, क्या आपके साथ दिक्कतें आएंगी। अब मैं आपको बताता हूं कि कौन-कौन से 12 महीने में ऐसे कौन महीने हैं जिस महीने में आपको लाभ रहेगा और किस किस महीने आपको चिंताएं दिख रही हैं। पहले तो पूरे साल भर पराक्रम उत्साह में आपकी वृद्धि रहेगी। आप कितने भी चिंता में रहेंगे, उत्साह और पराक्रम आपके अंदर बना रहेगा, नवीनता आपके अंदर ऊर्जा हमेशा रहेगी। धार्मिक कार्यों में आपकी रुचि बढ़ेगी, धर्म से जुड़कर आप रहेंगे और धर्म से जुड़कर अगर आप रहेंगे मीन राशि वालों 2023 में, तो आपके लिए लाभप्रद रहेगा 2023। जो शनि की साढ़े सात आपको चिंताएं देंगी और जो योग गुरु चांडाल योग आपको चिंता देगा और देवगुरु बृहस्पति जो पाप मध्यत्व में भी रहेंगे, तो इस योग में अगर आप धर्म के साथ जुड़ के मीन राशि वाले रहते हैं तो आपके लिए 2023 बढ़िया रहेगा। अब मैं आपको महीना बताता हूं। जनवरी का महीना आपके लिए बढ़िया रहेगा, फरवरी आपके लिए थोड़ा दिक्कत कारक रहेगा, मार्च फिर आपके लिए ठीक रहेगा, अप्रैल भी थोड़ा दिक्कत कारक लग रहा है, मई फिर ठीक है, जून जुलाई अगस्त तक फिर ठीक है, और अक्टूबर नवंबर, आधा नवंबर और पूरा अक्टूबर थोड़ा दिक्कत रहेगी। 15 नवंबर के बाद और दिसंबर आपके लिए बहुत बढ़िया रहने वाला है। ये जो मैंने बताया आपको महीने, कुछ महीने जो हैं आपके लिए बढ़िया हैं और कुछ महीनों में आपको चिंताएं, मानसिक चिंताएं, कष्ट आपको रहेगा। और पूरे साल भर मीन राशि वालों का मान सम्मान भी आपका बढ़ेगा। आपको मान सम्मान मीन राशि वालों को 2023 में मिलेगा। क्यों? देवा गुरु बृहस्पति आपकी राशि में ही गोचर करने के कारण से मीन राशि वालों को मान सम्मान रहेगा। फिर कुटुंब भाव में जाएंगे, धन संपदा के भाव में जाएंगे, फिर भी आपके लिए लाभप्रद रहेगा। अन्य थोड़ा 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 जो दिक्कत दिक्कतें हैं वो अन्य ग्रहों के कारण आ रही हैं, उनके लिए मैं आपको उपाय बता देता हूं। आपने मीन राशि वालों शनि साढ़े साती का जो योग है आपकी राशि में जो प्रारंभ हुआ है उसके लिए आपने उपाय करना है। शनिवार के दिन हनुमान जी के मंदिर में जा करके हनुमान जी के यहाँ बैठकर आगे सम्मुख बैठ करके जो हनुमान जी की दृष्टि उत्तर मुख के होंगे, एक होते दक्षिण मुखी हनुमान होते हैं और एक होते उत्तर मुखी। उत्तर मुखी कैसे होंगे? वो उनकी मूर्ति दक्षिण की तरफ लगी होगी, स्थापित होगी और उत्तर की ओर उनका मुंह होगा और आपका जब चेहरा होगा वो दक्षिण की तरफ हो जाएगा जब आप हनुमान जी को देखेंगे। तो ऐसे मंदिर में जहां भगवान जी उत्तरमुखी हैं उस मंदिर में जाकर के हनुमान जी के बैठ करके हनुमान चाल हनुमान चालीसा का पाठ करें, सुंदरकांड का पाठ करें, हनुमान जी का चोला चढ़ाएं, सिंदूर चढ़ाएं और लड्डू का भोग हनुमान जी को लगाएं, बूंदी का भोग लगाएं तो बहुत बढ़िया रहेगा। और शनिवार के दिन सायंकाल में आपने पीपल की जड़ में आपने दिया जलाना है, घी का दिया जलाएं या तिल का तेल का जलाएं या सरसों का तेल का जलाएं और उसमें काली बत्ती से आप ये दिया जलाएंगे तो बढ़िया रहेगा। या उसमें आप काली दाल डाल दें उसके अंदर, ये भी आप कर सकते हैं। और प्रातःकाल शनिवार के दिन आपने पीपल की जड़ में पानी भी चढ़ाना है। ये आप उपाय शनि साढ़े साती के लिए करें। और शनिवार के दिन आपने काली गाय को रोटी खिलानी है और उसमें बोलना ओम शन शनिश्चराय नमः, ओम शन शनिश्चराय नमः। आप 11 बार बोलें, 7 बार बोलें, 27 बार बोलें, ऐसे बोल करके गाय को रोटी खिलाएंगे तो बढ़िया रहेगा आपके लिए। उपाय अचूक उपाय है, मानसिक चिंताएं नहीं रहेंगी। और दूसरा उपाय आप कर लीजिए, विष्णु जी की उपासना करनी है, देवी की उपासना करनी है और गणेश भगवान की उपासना करनी है। भगवान विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करना है, नारायण कवच का पाठ करना है। पाठ नहीं कर सकते हैं तो नारायण मंदिर में जाएं, लक्ष्मी नारायण मंदिर में जाएं, भगवान नारायण जी को प्रणाम करें, ब्राह्मणों को उस दिन पीली वस्तुओं का दान दे बृहस्पतिवार के दिन। और बुधवार के दिन गणेश भगवान जी को घर के में ही, अगर आप मंदिर नहीं जा सकते, फोटो के आगे दुर्वा घास अवश्य चढ़ाएंगे तो लाभ रहेगा। अभी के लिए मुझे अनुमति दीजिए। नमस्कार, जय माता दी।